तो दोस्तों, स्टॉक मार्केट में ही नहीं, हर इंडस्ट्री में हर पर्टिकुलर कंपनी के खिलाफ कुछ शिकायतें होती हैं। अब जहाँ तक बात है स्टॉक मार्केट की, तो यहाँ पे जो शिकायतें हैं वो सेबी के लेवल पे या एक्सचेंज के लेवल पे बाकायदा रजिस्टर की जाती हैं। काउंट रखा जाता है, ये देखा जाता है कि शिकायत कौन सी टाइप की है, ऐसी कितनी शिकायतें हैं पूरे फाइनेंशियल ईयर में, ताकि जो उनका करंट निवेशक है उस ब्रोकर के साथ या जो भी उसके साथ अकाउंट खोलना चाहता है आगे भी, उसको पता रहे कि ये ब्रोकर में दिक्कत आ सकती है या ये ब्रोकर विश्वास इस पे किया जा सकता है, मतलब ट्रस्टेबल है। ऐसे काफ़ी वीडियोस हम पहले भी ला चुके हैं, लेकिन आज बात करेंगे हम Axis Direct के बारे में। बैंक बेस्ड stockbroker है, देखते हैं किस तरह की शिकायतें हैं इसके खिलाफ, कितना काउंट है और क्या ये एक विश्वसनीय मतलब ट्रस्टेबल stockbroker है या नहीं। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जहाँ तक बात है नंबर की, 4,15,000 से ज़्यादा इसके पास active clients हैं। हालांकि किसी समय पे इस पर्टिकुलर stockbroker के पास अच्छा खासा नंबर था और ये भारत के टॉप 5 Stockbrokers में आता था एज पर दी काउंट, अगर हम नंबर की बात करें तो। लेकिन आज की तारीख में इतना डिस्काउंट ब्रोकर्स ने कंपटीशन दे दिया है कि इसका टॉप 10 में भी नंबर नहीं रहा। लेकिन कोई बात नहीं, अच्छा खासा नंबर है, बड़े ब्रोकर्स में फिर भी नाम इसका आता है। जहाँ तक बात है शिकायतों की, अब हम सिर्फ इस फाइनेंशियल ईयर नहीं, पिछले 4-5 साल भी देखेंगे कि ओवरऑल लेवल पे इस पे काउंट क्या रही है, इस फाइनेंशियल ईयर इसके खिलाफ क्या शिकायतें दर्ज हुई हैं, किस टाइप की हुई हैं और क्या ओवरऑल लेवल पे इसमें बड़ी दिक्कत है या नहीं। शुरुआत करते हैं नंबर्स के साथ। तो बात सिर्फ आज की नहीं करेंगे, हम पिछले 5 साल की बात करेंगे। 2015-16 में अगर देखें तो Axis Direct के पास सिर्फ उनतीस, ट्वेंटी नाइन शिकायतें थी। अगले साल 2016-17 में 32 शिकायतें हुई। हालांकि ये डिपेंड करता है कि इसके पास active clients कितने थे, लेकिन मान के चलिए कि इसके पास टॉप 5 Stockbrokers होने की कवायद थी, मतलब बड़ा ब्रोकर तब भी रहा है ये एज पर नंबर्स। 17-18 में इसकी शिकायतें हुई 35, 18-19 में घटकर 24 रह गई, 19-20 में 46 शिकायतें। अच्छे नंबर्स हैं ये, जितना कम हो उतना बढ़िया। लेकिन 2020-21 में इसकी शिकायतों का नंबर चल रहा है 109, जो नंबर इसने पिछले 2 3 4 5 साल में नहीं देखा। इनफैक्ट पिछले 3 साल के शिकायतों को अगर जोड़ें तो शायद ये नंबर बनेगा, शायद नहीं। तो एक तरीके से इस साल कुछ शिकायतें बढ़ी हैं। अब देखते हैं कि ये किस टाइप की शिका-, शिकायतें हैं, ज़्यादा संगीन है, दिक्कत वाली है या बेसिक लेवल की शिकायतें हैं डॉक्यूमेंटेशन लेवल पे। हालांकि वो भी दिक्कत होती है, लेकिन उतनी नहीं कि फ्रॉड वगैरह हो जाए।
खैर, नंबर्स की बात ही करते हैं तो इसमें अलग अलग टाइप्स होते हैं। तो हर जो ट्रेडर होता है जिसके साथ कुछ गलत हुआ है, जब वो शिकायत करता है तो उसको पूछा जाता है कि कौन से टाइप की शिकायत है आपकी। अब आपको बताएंगे कि इसका टाइप का मतलब क्या है। इसमें आठ या नौ टाइप होते हैं। जो टाइप वन है वो स्पेसिफिकली बात करता है कि आपको पैसा वापस नहीं मिल रहा है, डिले इन पेमेंट, आपको विड्रॉल करवाना है, आपको मार्जिन वापस लेना है, कोई भी स्पेसिफिक लेवल पे अगर आपका पैसा फंसा है मार्जिन लेवल पे तो दिक्कत आ रही है, तो आपको टाइप वन कंप्लेंट करना है। अब ये ब्रोकर टू ब्रोकर वेरी करता है। जहाँ तक एक्सिस की बात है, इनके पास करीब पंद्रह शिकायतें ऐसी हुई हैं। टोटल शिकायत हैं एक सौ उन्नीस, मैंने एक सौ नौ बताया था शायद, एक सौ उन्नीस नंबर है और बढ़ गया। एक सौ उन्नीस में से पंद्रह शिकायतें ऐसी, मतलब करीब बारह तेरह परसेंट ऐसी शिकायतें हैं जो कि ठीक ठाक मानी जा सकती है कि पेमेंट की दिक्कत अगर आएगी तो सौ में से बारह तेरह लोगों की दिक्कत रही है जिनकी शिकायतें हैं। टोटल सौ क्लाइंट्स में से नहीं, टोटल सौ शिकायतों में से। फिर आता है टाइप टू। ये तब आता है जब आपके स्टॉक्स की डिलीवरी में डिले किया जाता है, मतलब आपने डिलीवरी में स्टॉक्स बाय किए और वो आपके डीमेट अकाउंट में नहीं आए। किसी भी लेवल पे ऐसी डिले को टाइप टू पे रखा जाता है। अब मानिए कि टाइप टू तब बंदा करेगा जब उसने काफ़ी देर इंतज़ार किया, काफ़ी दिन इंतज़ार करने के बाद भी डिले हो रहा है अगर डिलीवरी मिलने में, तो प्रॉब्लम है, शिकायत करनी चाहिए। लेकिन अच्छी बात यह है कि Axis Direct के केस में ऐसी कोई भी शिकायत दर्ज नहीं हुई है। तो ये दिक्कत हिस्टोरिकली स्पीकिंग और आज की तारीख में भी नंबर्स के पूरे साल के नंबर्स की बात करें तो ये शिकायत नहीं है। फिर आता है टाइप थ्री। इसमें डॉक्यूमेंटेशन लेवल की रिसिप्टेशन, मतलब आपके स्पेसिफिक लेवल पे bills, contract notes, agreement slips, कोई भी ऐसा डॉक्यूमेंटेशन जो कि आपको नॉर्मल लेवल पे किसी ब्रोकर से चाहिए होगा, उसकी अगर उम्मीद है तो वहाँ दिक्कत है। इनके केस में ऐसी एक शिकायत दर्ज हुई है जो कि एक परसेंट में नहीं, पॉइंट एट परसेंट है। तो एक तरह से देखा जाए तो ये दिक्कत भी आपको नहीं आएगी। तो Axis Direct के केस में ये भी एक बढ़िया बात चलती है। फिर आता है टाइप फोर। अब टाइप फोर क्या है? टाइप फोर ये कहता है कि अगर आपसे बिना पूछे आपका ब्रोकर आपके अकाउंट से ट्रेडिंग करे, अनऑथराइज्ड ट्रेड्स करे, पैसा इधर उधर करे, तो आपको बहुत बड़ी शिकायत है, क्योंकि यहाँ पे पैसे का हेरफेर हो रहा है, तो आपको टाइप फोर शिकायत करनी चाहिए। Axis Direct के केस में ऐसी इक्कीस शिकायतें हुई हैं जो बनाता है इसका 17.6%। बहुत बड़ा नंबर है ये। ओवरऑल शिकायतों में से देखा जाए तो it is one of the highest complaint number among the types of complaints. तो ये चीज़ आप ध्यान रखें, क्योंकि Axis Direct के केस में तो सब ब्रोकर फ्रेंचाइज भी खुद Axis Direct की तो है, ये अलग से फ्रेंचाइज भी नहीं देते हैं। तो ये समझ आना मुश्किल है कि इतना ट्रस्टवर्दी ब्रोकर ऐसा प्रॉब्लमेटिक काम करे तो। हालांकि ओवरऑल क्लाइंट लेवल पे देखा जाए तो शिकायतों का परसेंटेज बहुत कम है, 0.02%, इंडस्ट्री का एवरेज तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन इन्हीं के नंबर्स में से देखा जाए तो ये शिकायतों का परसेंटेज हाई है। तो यहाँ पे Axis Direct को काम करने की डेफिनेट लेवल पे ज़रूरत है। फिर आता है टाइप फाइव। अब टाइप फाइव है सर्विस के अराउंड, मतलब आपका फ़ोन नहीं उठाया, ऐप नहीं चल रही, आ, उसके साथ ब्रोकर ज़्यादा लगा ली, तो ब्रोकर की सर्विस के अराउंड कोई इशू आता है तो आप टाइप फाइव में डालेंगे। ऐसे करने वाले उन्नीस लोग हैं, उन्नीस शिकायतें ऐसी हुई हैं जहाँ पे उनको एक full service bank based stockbroker से कस्टमर सर्विस लेवल की इशू हुई है। कस्टमर सर्विस एक ऐसा एरिया होता है जो फुल सर्विस ब्रोकर का हार्ट होता है, अगर वहीं पे शिकायतें आएंगी बात नहीं बनेगी। ये हैं करीब सोलह परसेंट शिकायतें, यहाँ पे भी सर्टन लेवल पे एक्सिस को काम करने की ज़रूरत है। और अगर एक्सिस से कोई सुन रहा है तो guys these are the numbers from National Stock Exchange, official numbers, तो प्लीज़ आपको यहाँ पे काम करने की ज़रूरत है। ये वीक लिंक्स हैं आपके ओवरऑल सर्विस पे। फाइनली आता है, उसके अलावा टाइप सेवन, टाइप एट भी होता है, टाइप सिक्स भी होता है, जिसमें सर्विस रिलेटेड इश्यूज है, स्क्वेयरिंग ऑफ हो गया। टाइप सेवन में अगर कोई आर्बिट्रेशन का दिक्कत आया है वो बताया जाता है। टाइप एट में आईपीओ रिलेटेड इशू आता है, लेकिन ये सब इश्यूज इनके केस में नहीं है। टाइप नाइन में अदर्स होता है, मतलब जो भी शिकायत इस लिस्ट में नहीं है वो टाइप नाइन में जाएगी, और ज़्यादातर मेजर चंक वही होता है जहाँ पे डिफाइंड नहीं होता है। तो यहाँ पे एटलीस्ट एनएसई को थोड़ा काम करने की ज़रूरत है जहाँ पे थोड़े और टाइप्स वो डिफाइन कर सके depending on the data that are getting, so that जो इशू रेज कर रहा है उसको भी ईजी रहे और जो इश्यूज देख रहा है उसको भी समझ में आए कि किस तरह के इश्यूज हैं। क्योंकि एक्सिस के केस में 63 आउट ऑफ 119 जो कि बनता है करीब 53% ऐसी शिकायतें हैं जो अदर्स में हैं। तो अगर कंक्लूजन निकाला जाए तो ज़्यादातर जो शिकायतें हैं एक्सिस के केस में वो या तो सर्विस को लेके हैं या अनऑथराइज ट्रेड्स को लेके। अभी दोनों एरिया सर्टेन लेवल पे एक्सिस को यहाँ पे इम्प्रूवमेंट लाने की ज़रूरत है। अगर आपके क्लाइंट हैं तो आप सर्टेन लेवल पे अपना एक्सपीरियंस भी शेयर कर सकते हैं कि आपका अगर दिक्कत रहा तो क्या आपने पहली बात तो उसको रेज़ किया कस्टमर सपोर्ट लेवल पे, फिर उसके कंप्लायंस ऑफिसर को बताया, फिर आपने उसके एक्सचेंज को बताया, फिर सेबी में कंप्लेंट की, क्या लेवल पे आप रुके। अगर आप किसी और ब्रोकर के साथ जुड़े हुए हैं और अगर आपको शिकायत है तो हमारा आपसे यही एडवाइस है कि आप अपनी कंप्लेंट रेज ज़रूर करें। कंप्लेंट रेज होने पे ब्रोकर दस गुना बढ़िया काम करता है। उनका काम है कि ये शिकायतें कम से कम हो और अगर हो तो ज़्यादा से ज़्यादा रेजोल्यूशन मिले, सॉल्व करें। क्योंकि अगर सॉल्व नहीं करते, अगर खाली पड़ी रहती हैं तो उनका कंप्लायंस इशू बन जाता है एक्सचेंज के लेवल के ऊपर और फिर दिक्कत बड़ी हो जाती है, किताबें खुल जाती हैं। तो इस तरह से अगर आपको दिक्कत आ रही है पहले सपोर्ट को फ़ोन करें। सपोर्ट अगर दिक्कत सॉल्व नहीं कर पाता है, कंप्लायंस ऑफिसर को फिगर आउट करें, फिर जाके आप एक्सचेंज का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं। इन केस एक्सचेंज नहीं सॉल्व करता है तो सेबी के scores dot gov dot in यहाँ पे लिंक मिल जाएगा आपको, scores dot gov dot in पे जाके अपना यहाँ पे डिटेल कंप्लेंट का डालें और सुना जाएगा, सर्टेन लेवल पे सुना जाएगा। तो दोस्तों Axis Direct के इस पर्टिकुलर वीडियो में बस इतना ही। Complaints के टाइप बताने की कोशिश की है नंबर्स के साथ, आपको लिंक भी डाल देंगे ताकि आप खुद से वैलिडेट भी कर सकें। Hopefully ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो। अपना एक्सपीरियंस भी शेयर कीजिए, वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर उनके साथ ये सब मुश्किल हो रही है तो पहले से पता लग जाएगा अगर, तो उनका फ़ायदा हो जाएगा। और A Digital Blogger अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, इसको देखते रहेंगे तो स्टॉक मार्केट के साथ जुड़े रहेंगे, कभी दिक्कत नहीं आएगी। Thank you so much watching the video, bye bye.